हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Sarkaari Hut में। तो इस वीडियो में जो है हम क्लास इलेवन की बायोलॉजी के जितने भी चैप्टर्स हैं आपके, उसके हम मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एमसीक्यूज हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। ठीक है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखना और अगर कोई भी बैकग्राउंड नॉइज़ आ रहा है तो प्लीज़ उसको अवॉइड करना, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा मतलब नेबर में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। ठीक है, तो हल्का फुल्का जो भी आपको डिस्टर्बेंस लगे प्लीज़ आप उसको अवॉइड कीजिए। ओके, और वीडियो को प्लीज़ एंड तक देखना। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं जो मैं आपको कराने जा रहा हूँ। आपको कुछ भी इसमें से नोट नहीं करना है, सिर्फ वीडियो को एंड तक देखना है और बस ध्यान से सुनना है। ठीक है, एक बार आप सुन लोगे तो एमसीक्यू आपके तैयार हो जाएंगे और आराम से जो है आप इनको अपने एग्जाम में अटेम्प्ट कर पाओगे। ओके, और फिजिक्स के जो मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर वीडियो बनाई थी, क्लास इलेवन के जो मैंने पांच चैप्टर पे वीडियो बनाई थी, उसका लिंक भी जो है मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर रखा है, वो आपने नहीं देखी होगी तो देख लेना। और जो बायोलॉजी के और जो एमसीक्यू रह जाएंगे क्लास ट्वेल्थ के और जो केमिस्ट्री के एमसीक्यू हैं वो मैं आपको आज और कल करा दूंगा। ठीक है, तो और मैं ये सोच रहा था कि जो है कि नोट से ज़्यादा इतना इंपैक्ट नहीं पड़ेगा जितना आप एमसीक्यू सॉल्व करके अपना स्कोर इंप्रूव करवाओगे, कर पाओगे। ठीक है, तो अपना जो है स्कोर आप तभी इंप्रूव कर सकते हो जब आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे, इसीलिए मैं आपको एमसीक्यू की प्रैक्टिस करा रहा हूँ। ठीक है, क्योंकि नोट्स पढ़ना इस टाइम पे थोड़ा सा बोरिंग भी है और आप एमसीक्यू करोगे तो आपको थोड़ा इंटरेस्टिंग भी लगेगा और वो अच्छे से आपके दिमाग में बैठ भी जाएंगे और आपको साथ में ये भी पता लगेगा कि आपका कौन सा पोर्शन वीक हो रहा है, उस पोर्शन पर आप थोड़ा सा अपना काम कर लोगे तो आपका आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो पहला हमारा चैप्टर है क्लास इलेवन का बायोलॉजी का लिविंग वर्ल्ड। तो लिविंग वर्ल्ड के कुछ क्वेश्चंस करते हैं। तो ठीक है, पहले क्वेश्चंस देख लीजिए आप, फिर सोचना कि इसमें से कौन सा आंसर हो सकता है, उसके बाद मैं आपको आंसर बता ही दूंगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट मैच, इसमें पूछा गया है। तो इसमें पहला दिया है physiology, study of functions and processes of life, ये सही है। पीडियोलॉजी, सॉइल साइंस, ये ठीक है। Limnology, study of fresh water, और काइनेसियोलॉजी, फॉसिल स्टडी दे रखा है। तो फॉसिल स्टडी जो होता है वो आपका क्या होता है, पैलियोन्टोलॉजी होता है। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी हो जाएगा, काइनेसियोलॉजी, यानी कि फॉसिल स्टडी जो है उसको हम बोलते हैं पेलियोन्टोलॉजी। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the phylogenetic system of classification was put forth by, इनमें से किसने रखा था फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि Adolf Engler and Karl Prantl. ठीक है, ये देखो मैं आपको उसका दिखा देता हूँ, और बीच में एड्स आएंगे, प्लीज उनको अवॉइड करना। ठीक है, फिर क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, two taxonomic species are distinguished from each other by. ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि देयर फेलियर टू इंटरब्रीड, क्योंकि दो जो स्पीशीज होती हैं वो आपस में इंटरब्रीड नहीं कर सकती। ये उनका क्या होता है, ये मतलब दो अगर अलग अलग स्पीशीज हैं तो वो आपस में इंटरब्रीड नहीं करती हैं, ये एक कैरेक्टर, कैरेक्टरिस्टिक फीचर है दो, जो दो स्पीशीज को अलग अलग करता है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है Musca domestica is a common name of, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि हाउस फ्लाई। ठीक है, फिर की स्टोन ये रहने देते हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the study of fish culture is called pisciculture कहते हैं, आप सभी को पता होगा। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है।
ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है national botanical research institute is located in, या एनबीआरआई भी बोला जाता है। तो इसका जो ये जो इसकी लोकेशन है वो कहाँ पर आपकी लखनऊ में, यानी कि ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर है बायोसिस्टमेटिक्स एम्स एट, ठीक है, तो ये ऑप्शंस के बीच में इतने सारे एड्स आ गए हैं, ठीक है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि जो बायोसिस्टमेटिक्स है वो किस पर एम करता है, the classification of organism based on their evolutionary history and establishing their phylogeny on the totality of various parameters from all field of studies. यानी कि बेसिकली जो फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन है वो आपका फाइलोजेनेटिक नहीं, सॉरी, जो आपका बायो बायोसिस्टमेटिक्स है वो आपका एम करता है इवोल्यूशनरी हिस्ट्री पे, यानी कि जो आपका इवोल्यूशन होता हुआ आया है उसकी हिस्ट्री पे जो भी हम क्लासिफिकेशन करते हैं वो आपका बायोसिस्टमेटिक्स के अंदर आता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है in angiosperm characters of flowers are used in classification because, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि characters of flowers are conservative. Conservative का मतलब है कि वो चेंज नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि एंजियोस्पर्म में जो है हम कैरेक्टर्स ऑफ फ्लावर्स को यूज करते हैं क्लासिफिकेशन के लिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है scientific name of plants are given by, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि international code of code for botanical nomenclature. और उसी तरीके से जो एनिमल्स होता है उनका जो क्लासिफिकेशन का कोड होता है वो किससे दिया जाता है, आपका ऑप्शन डी वाला जैसे में दिख रहा है international code for zoological nomenclature, जिसे आईसीजेडएन भी बोलते हैं, और इसे बोलते हैं हम international code for botanical nomenclature को हम बोलते हैं आईसीबीएन। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है कि आईसीबीएन की फुल फॉर्म क्या है, आईसीजेडएन की फुल फॉर्म क्या है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा a system which gets a continuous flow of energy is called, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ओपन सिस्टम, क्योंकि ओपन सिस्टम में क्या है, एनर्जी जो है अंदर बाहर जाती रहती है, यानी कि अंदर से बाहर और बाहर से अंदर आती रहती है, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है Solanum Panthera Homo are examples of, ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जेनरा, यानी कि ये सारे क्या है आपके जीनस के नेम है, जैसे होमो सेपियंस, ठीक है, हमारे ह्यूमंस जो है उनका नेम क्या है, होमो सेपियंस, तो होमोस में जीनस का नाम होता है, सेपियंस क्या आपका स्पीशीज है, ठीक है। जैसे पैंथेरा टिग्रिस, यानी कि जो आपका टाइगर है उसका जो आपका जीनस हो गया वो पैंथेरा हो गया, स्पीशीज आपकी टिग्रिस हो गई, ठीक है। और सोलेनम ट्यूबर, ट्यूबर ऐसे करके कुछ होता है शायद पोटैटो का, तो सोलेनम उसमें क्या आपका जेनेरा हो गया, ओके। फिर उसके बाद इसमें करेक्ट आंसर इसमें पूछा है इसमें से कौन सा करेक्ट है, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि मुस्का डोमेस्टिका क्या है आपका ऑर्डर है। फिर उसकी जो फैमिली है वो डिप्टेरा होती है, फाइलम मुसिडे है, और जो आपका जो आपका इसमें ऑर्डर होता है, ठीक है, नहीं ऑर्डर नहीं, ये आर्थ्रोपोडा तो उसकी क्लास होती है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है क्योंकि आर्थ्रोपोडा में कितने सारे इंसेक्ट्स आते हैं, तो जो आपकी हाउस फ्लाई है ये उसके बारे में दे रखा है, ठीक है। और उसके बाद नीचे इसमें कुछ और इन्फॉर्मेशन भी दी है कि मैंजीफेरा इंडिका जो है ये आपका फाइलम एंजियोस्पर्मी में आता है, जो आपका मैंगो होता है, ठीक है। ट्राइटिकम एस्टिकम जिसे हम वीट बोलते हैं ये आपका फैमिली पोएसी में आता है। और पैंथेरा लियो जो है यानी कि जो आपका लियोपार्ड हो गया वो आपका ऑर्डर कार्निवोरा में आता है, ठीक है। तो ये आपको सही करके इन्फॉर्मेशन दे रखी है। ये वाला चार्ट जो है आपके एनसीईआरटी की बुक में दे रखा है, उसको एक बार प्लीज देख लेना कि भाई हाउस फ्लाई के बारे में दे रखा है, ठीक है, और आपका पैंथेरा लियो के मतलब लेपर्ड के बारे में दे रखा है, या ठीक है होमोसेपियंस के बारे में दे रखा है, तो वो वाला चार्ट एक बार आप देख लेना, उससे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है binomic binomial nomenclature was given by, तो ये इसका आंसर तो बहुत ईजी है, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन जी, ऑप्शन सी यानी कि कैरोलस लीनियस, ठीक है। या शॉर्ट में कभी कभी कार्ल लीनियस भी बोल दिया जाता है इनको, तो कैरोलस लीनियस जो है आपको इनका याद रखना है, इन्होंने क्या है बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर दिया था, जिसके हिसाब से क्या है हम उस जो भी साइंटिफिक नेम होता है उसको दो पार्ट्स में लिखते हैं, पहला जीनस फिर स्पीशीज, ठीक है। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन सिस्टमैटिक्स डील्स विद, तो सिस्टमैटिक्स डील्स विद क्या है ऑल ऑफ दिस, यानी कि systematic deals with nomenclature of new organism, evolutionary relationship, identification of newly discovered organisms, ठीक है। तो सिस्टमैटिक्स के अंदर ये ये चीजें आती हैं। फिर है which of the following shows maximum diversity, तो मैक्सिमम डाइवर्सिटी आपकी एनिमेलिया में है, ओके। एनिमेलिया में आपके कितने सारे फाइलम है, ठीक है, कितने सारे ऑर्डर्स हैं, तो मैक्सिमम डाइवर्सिटी आपकी एनिमेलिया में है। फिर नेक्स्ट है which of the following does not come under taxon, तो टैक्सॉन में क्या नहीं आता है, स्पीशीज आता है, किंगडम आता है, डिवीजन आता है, लेकिन की नहीं आता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर की हो जाएगा, क्योंकि की क्या है आपका टैक्सोनॉमिकल एड है। उसके बाद नेक्स्ट है the ozone layer is found in, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा स्ट्रेटोस्फीयर। ओजोन लेयर आपकी कहाँ पाई जाती है, स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है। फिर नेक्स्ट है टैक्सोनॉमिक स्टडीज डिपेंड्स ऑन, तो टैक्सोनॉमिक स्टडीज इन सभी पे डिपेंड करती हैं, ecological information of organism, structure of cell and development process और एक्सटर्नल और इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनिज्म, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है wheat belongs to division, wheat कौन से डिवीजन से, तो आपका ये जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि वीट क्या है आपका एंजियोस्पर्म में आता है, तो वीट कौन से डिवीजन में आएगा आपके एंजियोस्पर्म में आएगा, ठीक है। तो ये हमारे जो है ट्वेंटी क्वेश्चन हो गए हमारे पहले चैप्टर के। अब हम करते हैं सेकंड चैप्टर। तो सेकंड चैप्टर है हमारा बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो पहला इसमें क्वेश्चन पूछा गया the two kingdom classification was given by, ये अभी हम पढ़कर आए हैं तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि टू किंगडम क्लासिफिकेशन, ओके ओके वो टू किंग वो सॉरी वो बाइनोमिकल बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर था, ये टू किंगडम क्लासिफिकेशन है, ठीक है। तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया था, हक्सले ने दिया था, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है, क्लासिफिकेशन के बारे में बात हो रही है। फिर नेक्स्ट है चूज द करेक्ट पेयर, इसमें करेक्ट पेयर करना है, तो इसमें जो है सारे ही करेक्ट हैं। ऑप्शन ए आपका पैरासिटिक फंजाई है, यानी कि feeds on plants and animal, ठीक है, फंजाई क्या होता है, पैरासिटिक होता है। फिर सेप्रोट्रॉपिक फंजाई जो होता है ये किस पे करते हैं, आपके डेड और डिकेइंग मैटर पे, ठीक है, जो सेप्रोफाइट्स होते हैं। और फिर सिम्बायोटिक फंजाई यानी कि जिनकी सिम्बायोटिक एसोसिएशन होती है, जैसे लाइकन्स हो गए, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा माइकोराइजा, ठीक है, क्योंकि माइकोराइजा आपने देखा होगा, इसके बारे में पढ़ा होगा, ये पाइनस के साथ जो है अपनी सिम्बायोटिक एसोसिएशन रखता है, तो ये सारे ही जो है आपके करेक्ट ऑप्शंस हो जाएंगे। ओके, ओके, यहाँ पर लिखा भी है with roots of higher plants, ठीक है। तो पाइनस की जो रूट्स होती हैं उसके साथ माइकोराइजा अपना आ, मतलब एसोसिएशन रखता है, और लाइकन्स जो होता है वो फंजाई किसके साथ रखती है, एल्गी के साथ। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is used in biochemical and genetic work, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा न्यूरोस्पोरा। न्यूरोस्पोरा क्या एक तरीके का फंगस होता है, ठीक है। तो न्यूरोस्पोरा जो है बायोकेमिकल और जेनेटिक वर्क में यूज किया जाता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है if a scientist has to name similar species he should study the, तो इसको क्या पढ़ना चाहिए, आइसोटाइप पढ़ना चाहिए। ओके, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, वैसे भी एनसीईआरटी से नहीं है। फिर which of the following is not a viral disease, तो एड्स है आपका, ठीक है, ट्यूबरक्लोसिस नहीं है, ठीक है, ट्यूबरक्लोसिस आपकी बैक्टीरियल है, तो ट्यूबरक्लोसिस का करेक्ट आंसर हो जाएगा एड्स, हर्पीज, स्मॉल पॉक्स के आपके वायरल डिजीज है। उसके बाद इनमें से ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। हाँ, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the scientist who created the group Protista for both unicellular plants and animals is, तो यूनि जो आपका प्रोटिस्टा है वो किसने दिया था, हैके ने दिया था। ओके, ये आपको याद रखना है। Binomial binomial nomenclature was given by, इसका करेक्ट आंसर लीनियस हो जाएगा, अभी हमने पढ़ा था कार्ल लीनियस, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an indicator of air pollution, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि लाइकन्स, क्योंकि लाइकन्स वहाँ पर नहीं होते हैं जहाँ पर आपका पॉल्यूशन होता है। तो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार काफी सारे एग्जाम्स में पूछा गया, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो याद रखना कि भाई लाइकन्स की जो एब्सेंस होती है, ठीक है, लाइकन्स अगर कहीं पर ग्रो कर रहे हैं, ठीक है, तो मतलब lichens are indicators of air pollution, यानी कि वो जो है मतलब जहाँ पर कहीं पर भी पॉल्यूशन हो रहा होगा वहाँ पर लाइकन्स आपके ग्रो नहीं हो सकते, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the natural system of classification is based on, तो नेचुरल सिस्टम किस पर बेस्ड है, आपकी मॉर्फोलॉजी पे, इवोल्यूशन पे और एनाटॉमी, तीनों पर ही बेस्ड है। फिर उसके बाद नेक्स्ट है potato spindle tuber disease cause by, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वायरोइड्स, ठीक है। तो <clears throat> ये जो है 1971 में डीनर ने डिस्कवर की थी, ठीक है, डीनर आपने सुना होगा, जिस जिसने वायरस के वायरोइड्स के बारे में पता किया था। तो पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज जो है ये आपकी वायरॉइड कॉज करते हैं, ओके। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्विनाइन इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम, तो पक्सीनिया इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पक्सीनिया आपकी एक तरीके की शायद एल्गी होती है, ठीक है, पक्सीनिया नो एल्गी नहीं है ये, शायद मेरे को लग रहा है फंगस है, ठीक है। तो चेक कर लेना आप एक बार, मेरे को एग्जैक्टली नहीं पता है कि पक्सीनिया आई थिंक फंगस ही है। फिर तो क्विनाइन हो गया, ठीक है। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है according to five kingdom classification which are the following does not contain nuclear membrane, तो इनमें से किसमें नहीं होती, मोनेरा में होती, क्यों, क्योंकि मोनेरा में सारे प्रोकैरियोट्स होते हैं आपके। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है two organism of the same class but different families will be kept under same order, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर दो जो है ऑर्गेनिज्म सेम क्लास के हैं लेकिन उनकी फैमिलीज अलग अलग हैं तो वो सेम ऑर्डर्स में रखे जा सकते हैं। फिर उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है bacteria that live in hot springs are called, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका थर्मो एसिडोफाइल्स, ठीक है, जो मतलब आपकी हीट में भी और एसिड्स में दोनों में रह ले वो आपके थर्मो एसिडोफाइल्स हो जाएँगे, ओके।
फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which among kingdom Animalia has become recently extinct, यानी कि एनिमिलिया में कौन सा इनमें से एक्सटिंक्ट हो चुका है, तो चीता इसका करेक्ट आंसर है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है red tides in sea appear due to, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डाइनोफ्लैजिलेट्स। डाइनोफ्लैजिलेट्स की वजह से क्या होता है, रेड टाइड्स आता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखना। ओके, और डाइनोफ्लैजिलेट्स में से कौन सा वाला होता है, वो होता है गोनियोलक्स, ठीक है। गोनियोलक्स की वजह से क्या होता है, right right tide, red tide जो होता है वो आपका कॉज होता है। फिर ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। और इनके एग्जाम्पल्स हो सके तो आप याद कर लेना, जो भी फंगस के आपकी मतलब डिविजन दे रखे हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्रिपोन ट्रिपोनोसोमा कॉजेज, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया तो स्लीपिंग सिकनेस कॉज करता है ट्रिपोनोसोमा, ठीक है। ओके, तो ये आपके 20 क्वेश्चंस हो गए हैं किसके, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के। अब नेक्स्ट चैप्टर पे हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा प्लांट किंगडम, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है Rhodophyceae is called red algae because of the pigment. ये पिगमेंट वाले क्वेश्चन कई बार पूछे जाता है कि भाई रेड एल्गी को, रेड एल्गी में कौन सा पिगमेंट होता है, ठीक है, ग्रीन एल्गी में कौन सा होता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। तो पहले का करेक्ट आंसर हो जाएगा फाइकोइराइथ्रिन, ठीक है। तो रोडोफाइसी में कौन सा पिगमेंट होता है जिसकी वजह से वो रेड होते हैं, वो होता है फाइकोइराइथ्रिन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following plant material is an efficient water imbibant, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अगार, ठीक है। तो अगार क्या है, एफिशिएंट वाटर इम्बाइबेंट है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है in a monoecious plant, monoecious plant क्या होता है, जिसमें मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन क्या होते हैं, सेम इंडिविजुअल के पास होते हैं, ठीक है, मतलब एक ही इंडिविजुअल के पास, तो वो क्या हो गया मोनोशियस, और जिसपे अलग अलग होते हैं वो आपके क्या होते हैं, डायोशियस होते हैं। ओके, फिर ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर which of the following is the liverwort, तो लिवरवॉर्ट इनमें से कौन सा है, मर्केंशिया, ठीक है। तो मर्केंशिया क्या हो जाएगा आपका, लिवरवॉर्ट हो जाएगा। और स्फैग्नम, फुनेरिया और पॉलीट्राइकम क्या होते हैं, ये मॉसेस होते हैं। ये सब जो एग्जाम्पल आप एक बार देख लेना, क्योंकि कई बार ये क्वेश्चंस पूछ ले जाते हैं कि भाई स्फैग्नम क्या है, एक मॉस है, ठीक है। ये पूछ लेगा कि इनमें से कौन सा जो है मॉसेस के कैटेगरी में आता है। ओके, फिर ये इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following plants is use extensively extensively for the study of photosynthesis, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्लोरेला। क्लोरेला क्या होती है, एक तरीके की एल्गी होती है जिसको स्पेस ट्रैवलर भी लेकर जाते हैं अपने खाने के लिए, और ये यूनिसेलुलर एल्गी होती है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is use to grow microbes, तो माइक्रोब्स को ग्रो, ग्रो करने के लिए क्या यूज करते हैं हम, जेलिडियम यूज करते हैं, ठीक है। तो जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया से हम क्या करते हैं, एक्सट्रैक्ट करते हैं अगार को। ओके, तो ये भी चीज याद रखना, जो कि आपकी आइसक्रीम जेलीज में बनाने में यूज होती है। फिर isogamous condition with non flagellate gametes is found in, तो किसमें पाई जाती है, स्पायरोगैरा में, ठीक है। स्पायरोगैरा के जो भी आपके गैमेट्स होते हैं वो किस तरीके के होते हैं, आइसोगैमस होते हैं, मतलब एक जैसे, with non flagellate flagellated gametes. Okay, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है gymnosperm produce neither flower nor fruit because they do not possess ovary, क्योंकि उनमें ओवरी नहीं होती जिम्नोस्पर्म में, इसलिए क्या है वो ना तो फ्लावर प्रोड्यूस करते हैं ना ही फ्रूट प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। फिर ये नेक्स्ट क्वेश्चन हमने पढ़ी लिया है रोडोफाइसी का, ये आपका फाइकोराइथ्रिन हो जाएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और बाकी भी देख लेना आप। फिर नेक्स्ट है in moss stomata appears on, तो कैप्सूल के ऊपर होते हैं मॉस में स्टोमाटा आपके। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the gametophyte is not an independent free living generation in, ठीक है, ये अल्टरेशन ऑफ जनरेशन वाला जो आपका टॉपिक है प्लांट किंगडम में, उससे क्वेश्चन पूछा गया है। उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पाइनस। तो पाइनस के केस में क्या आपका गैमेटोफाइट इंडिपेंडेंट नहीं होता है और फ्री लिविंग जनरेशन होता है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है in gymnosperm the development of pollen grains occurs in, तो माइक्रोस्पोरेंजिया में क्या होता है, जिम्नोस्पर्म्स में आपका डेवलपमेंट होता है किसका, पोलन ग्रेन का। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ribbon shaped chloroplast occur in, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं इसका आंसर जो है आपका स्पायरोगायरा हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है antheridia and archegonia are sex organs of, तो किसके सेक्स ऑर्गन होते हैं, मॉस के, ठीक है, कौन, एंथ्रीडिया और आर्केगोनिया। फिर iodine is found in, iodine किसमें पाया जाता है, लेमिनेरिया में, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, लेमिनेरिया हो जाएगा। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है bryophytes are called amphibians of plant kingdom because, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि these plants live in soil and dependent water for sexual reproduction, यानी कि वाटर में सिर्फ इनका क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए डिपेंड करते हैं, लेकिन रहते कहाँ पर आपके, सॉइल में रहते हैं। ओके, फिर which one of the following is a vascular cryptogam, तो इनमें से वैस्कुलर क्रिप्टोग्राम कौन सा है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इक्विसीटम, ठीक है, ये करेक्ट आंसर, तो ये आप ध्यान रखना। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है Pinus differs from mango in having, तो क्या भाई क्या नहीं होता है, ovules not enclosed in ovary, तो पाइनस में जो है ओव्यूल्स आपके मतलब एक्सपोज्ड होते हैं और जो मैंगो है उसमें आपके ओव्यूल्स क्या होते हैं, कवर्ड होते हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो ये हमारा थर्ड चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब हम फोर्थ चैप्टर पे आ गए हैं, एनिमल किंगडम पे, ठीक है। एनिमल मुझे लगता नहीं कि एक वीडियो में हम पूरा कर पाएँगे, मुझे लग रहा था कि मैं कर लूँगा, लेकिन मुझे नहीं लगता क्योंकि ऑलरेडी सत्रह मिनट हो चुके हैं लगभग। तो इसमें देखते हैं हम आधा ही करते हैं, उसके बाद आधा जो होगा वो हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है रेडियोला इज फाउंड इन, तो रेडियोला किसमें होता है आपका, पाइला स्पीशीज में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है sharks, skates and rays are also called, तो इन्हें क्या कहा जाता है, कार्टिलेजिनियस, ठीक है, कार्टिलेजिनस फिशेज जो होती हैं वो क्या हो गई, शार्क्स, स्केट्स और रेज। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है टर्टल्स आर, तो टर्टल्स, टर्टल्स क्या होते हैं आपके, रेप्टाइल्स होते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the calm nervous system is compose, the clam nervous system is composed of, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि three pairs of ganglia. Okay, फिर ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो इसमें से करेक्ट पेयर पूछा गया, तो इसमें करेक्ट पेयर आपका ऑप्शन सी है, यानी कि क्रोकोडाइल जो है आपका फोर चैम्बर हार्ट होता है, ठीक है। हिप्पोकैम्पस या सी हॉर्स जो होता है इसमें दो चैम्बर हार्ट होता है, और जो फ्रॉग है उसमें भी आपका तीन चैम्बर हार्ट होता है, ठीक है। और जो पैवो है, पैवो यानी कि पीकॉक, तो ये आपकी एव्स क्लासेस में आता है और इनके अंदर क्या होता है, फोर चैम्बर हार्ट होता है। तो इस चीज़ को जो है आप ध्यान रखना। फिर है who wrote the book Systema Naturae, तो सिस्टम नेचुरे आपको ध्यान रखना है, इसका जो ऑथर है वो कौन है आपका, लीनियस है, तो ऑप्शन डी जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर which of the following statement is correct, तो इसमें से कौन सा करेक्ट है, प्लेटिपस लेज एग, तो ये जो है प्लेटिपस जो होते हैं वो अंडे देते हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ओके, फिर ऑस्टिकथाइस बिलोंग्स टू, तो ऑस्टिकथाइस किसको बिलोंग करते हैं भाई, सुपर क्लास पाइसस को। फिर ये तो एक्सेप्ट ये रहने देते हैं, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following phylum is characterised by absence of true coelom. तो ट्रू सीलम किसमें नहीं होता भाई, नीमोटेडा में। नीमोटोडा जो होता है, नीमाटोडा, उसमें आपका ट्रू सीलम नहीं होता, ठीक है। सीलम वगैरह के बारे में आप देख लेना अगर आपको नहीं पता है कि किसमें स्यूडो सीलम होता है, किसमें ट्रू सीलम होता है और किसमें होता ही नहीं है, ठीक है, एब्सेंस होता है। तो ये सारी जो आप देख लेना क्लासेस जो भी है आपके फाइलम। फिर which of the following is a pseudocoelomate, तो स्यूडोसीलोमेट कौन होता है इनमें से, एस्केलमिन्थेस, ठीक है। फिर नेक्स्ट है which kind of symmetry occurs in sea anemone, तो सी एनेमोन में आपकी कौन सी सिमेट्री होती है, आपकी रेडियल होती है। फिर phylum that doesn't have a true coelom is, तो ट्रू सीलम किसमें नहीं है, प्लेटीहेलमिन्थेस में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है male mosquitoes usually feed on, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि फ्लावर सैप। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है bed bugs contribute to the spread of, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि टाइफस, ठीक है। बेड बग्स किसको बना, ब-, बढ़ाता है, मतलब टाइफस को, ओके। फिर which one of the following is not a characteristic of phylum Annelida, तो फाइलम एनेलिडा में से इनमें से किसका मतलब कैरेक्टरिस्टिक नहीं है, स्यूडोसीलम, ठीक है, क्योंकि एनेलिडा में आपकी वेंट्रल नर्व नर्व कॉर्ड होती है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम होता है और सेगमेंटेशन होता है, लेकिन स्यूडोसीलम नहीं होता। फिर नेक्स्ट है dash are devoid of respiratory, excretory and circulatory organ, तो ये आपको पता होगा स्पॉन्जेस में नहीं होता है, ठीक है, स्पॉन्जेस में आपका वाटर वास्कुलर सिस्टम होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है fluke infections are disease of the dash in bodies, तो फ्लूक इन्फेक्शंस किसके होते हैं, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, यानी कि डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में आपके जैसे लिवर फ्लूक हो गया तो उस तरीके से। फिर नेक्स्ट है water vascular system is found in, तो ये आपको पता ही होगा, ओके, तो सी ककम्बर जो है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑर्डर राइनकोसिफिलिया कंसिस्ट ऑफ, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ जो है हमने एनिमल किंगडम के भी इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस देख लिए हैं। उसके बाद हमारा फिफ्थ चैप्टर है morphology of flowering in morphology of flowering plants, ठीक है। तो इसका पहला क्वेश्चन है in tamarind the pinnate leaf is, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाईपिनेट। तो बाईपिनेट लीफ किस, किसमें होती है, टैमरिंड यानी कि इमली में। <clears throat> ओके, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है exceptional roots of Cuscuta are, तो हॉस्टोरियल, ठीक है, हॉस्टोरियल होती है किसकी, कस्कुटा की रूट्स। फिर नेक्स्ट है the petiole is swollen and spongy, तो किसमें होते हैं भाई, ट्रैपा। ये भी इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। हाँ, ये वाला जो स्ट्रक्चर है ना, ये आप एक बार अपनी एनसीईआरटी से जरूर देख लेना, जो आपको कॉर्न सीड वाला दे रखा है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है potato tuber is an underground stem because, क्यों होता है भाई अंडरग्राउंड स्टेम, क्यों, because it possesses axillary buds, क्योंकि इसमें एक्सिलरी बड्स होते हैं। फिर floating roots are characteristics of, तो जूसीआई, तो जूस, ये इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में है ही नहीं है, ठीक है। फिर हाँ ये वाला इंपॉर्टेंट है थोड़ा सा कि in which of the following plants stems do not store the food material, ठीक है। तो पोटैटो में आपको पता है स्टेम होता है, जिंजर स्टेम है, कोलोकासिया स्टेम है। ओनियन में क्या होता है, लीव्स होती हैं, ठीक है, क्या होती हैं, लीव्स या फिर बल्ब। उसके नेक्स्ट है in banana the stem is underground only, तो स्टेम जो होता है वो क्या होता है आपके अंडरग्राउंड होती है बनाना के केस में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, stem modified to perform the function of a leaf and having many internodes is called phylloclade. Okay, हाँ ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The coloured part of a bougainvillea, bougainvillea flower is the, कौन सा होता है इनमें से, ब्रैक्ट, ठीक है। तभी हम इन प्लांट्स या फ्लावर को क्या बोलते हैं, ब्रैक्टिएट बोलते हैं, ठीक है। और उसके बाद है, हाँ ये वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन 19, the arrangement of sepals और petals in flower bud is called, तो इसको करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि एस्टिवेशन, ठीक है। सेपल्स और पेटल्स जो होती हैं उसका जो हम, अ, अरेंजमेंट, अ, बोलते हैं, मतलब उसकी जो डेफिनेशन वो आपके क्या है, एस्टिवेशन है। The term phyllotaxy is use to describe the mode of arrangement of leaves. Phyllotaxy का मतलब क्या होता है, जो आपका लीव्स का अरेंजमेंट होगा वो आपको क्या बताता है कि इसकी फाइलोटैक्सी किस तरीके की है। ओके, तो हमने ये 5 चैप्टर कर लिए हैं, उसके बाद 6 चैप्टर कर लेते हैं। तो पहला है quiescent centre is present in anatomy of flowering plants है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कि रूट मेरिस्टेम, ठीक है। फिर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लोज वैस्कुलर बंडल लैक्स, तो कैम्बियम, कैम्बियम नहीं होता है, यानी कि कैम्बियम रिंग जो है आपकी क्लोज वैस्कुलर बंडल्स में नहीं होती है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a feature of spring wood, तो स्प्रिंग वुड में क्या नहीं होता भाई, lesser number of xylary elements, ठीक है। तो colour of wood is light ये आपका है, स्प्रिंग वुड का डेंसिटी इज लेस ये भी है, कैम्बियम इज एक्टिव ये भी है, ठीक है। लेकिन lesser number of xylary elements ये नहीं है क्योंकि ज्यादा होती है इसमें। फिर इस ये भी पढ़ लेते हैं, in a monocot leaf option D दे रखा है इसका, mesophyll is not differentiated into palisade and sponge, spongy parenchyma, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है ये सिक्स्थ वाला, fusiform initial cells of cambium form from, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रैकेरी एलिमेंट्स। उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है callose deposition is found in, तो किसमें होता है भाई कैलोज डिपोजिशन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि सीव एरियाज। फिर ऑप्शन, सॉरी, क्वेश्चन 8 जो है वो है आपका स्टेम डेवलप फ्रॉम, तो स्टेम किससे निकलती है भाई, प्लूम्यूल से, और रूट जो होती है वो कहाँ से निकलती है भाई, रेडिकल से, ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना। फिर stem growth in girth due to, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि वैस्कुलर कैम्बियम। फिर क्वेश्चन नंबर टेंथ है which of the following true is true about heartwood, तो ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर है they are dead but gives mechanical support to stem, ठीक है, ये रहने देते हैं। Pith is very developed in, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी कि monocot root and dicot stem, ठीक है। इनकी प्रॉपर्टीज आप एक बार देख लेना, मोनोकॉट और जो आपका डाइकॉट है उसके स्टेम और रूट के बारे में। फिर which of the following helps in curling of leaf surface, तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि बुलीफॉर्म सेल्स।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है walls of sclerenchyma are lignified, क्यों? क्योंकि भाई उसमें लिग्निन की एक लेयर होती है, ठीक है। फिर उसके नेक्स्ट क्वेश्चन है fusiform initial cells of cambium from, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी यानी कि tracheidial elements. Close vascular bundles lacks, तो कैम्बियम नहीं होता उसमें, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है the innermost layer of cortex which shows Casparian thickening in its cells is called endodermis. तो एंडोडर्मिस में आपको याद रखना है कैस्पेरियन स्ट्रिप्स होती हैं जो कि आपकी वाटर प्रूफ होती हैं, ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान रखना। Vessels differ from tracheids, option C in that they consist of vertical row of cells with cross wall dissolve, ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखना कि वेसल्स जो है ट्रैकेट से कैसे डिफरेंट होती हैं। फिर endodermis cells are rich in, इसका करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन बी यानी कि स्टार्च ग्रेन्स, ठीक है। तो एंडोडर्मिस सेल्स, अ, रिच होते हैं किसमें, स्टार्च ग्रेन्स में। तो यहाँ पर इसके भी 20 क्वेश्चन हो गए हैं। तो ये हमने चैप्टर 6 कर लिया है, ठीक है। मुझे लगता नहीं है इससे आगे जो है मुझे वीडियो बढ़ानी चाहिए, ओके। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। अ, हमने 6 चैप्टर के क्वेश्चन कर लिए हैं, जो बाकी क्वेश्चन होंगे वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करा दूंगा, और केमिस्ट्री की भी जो वीडियो है वो आपको इवनिंग में जरूर मिल जाएगी, ओके। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं, और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, okay. So thank you and have a nice day.